सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है। हाय एवरीवन, आज मैं आप लोग के लिए बहुत ही easy recipe लेकर आई हूँ, जो एकदम 15 मिनट में बन जाएगा, बिना oven का बनेगा, क्योंकि हर जगह 25 दिसंबर की तैयारियाँ चल रही हैं और हर घर में कुछ ना कुछ बनता है। तो आज मैं, मैं एकदम सिंपल रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
ये रेसिपी बनाने के लिए मैं तीन कलर का tutti frutti ली हूँ। किसी भी ग्रॉसरी दुकान में आपको मिल जाएगा। उसको लेना है, एक चम्मच मैदा डालिए उसमें, अच्छे से मिक्स करके उसको रख दीजिए। यहाँ पर मैं मिक्सिंग बाउल ली हूँ। आधा कप आप ताज़ा दही लें, खट्टा बिल्कुल नहीं लेना है। एक कप पिसी हुई चीनी लेना है, दो बार करके मैं डाल रही हूँ। पिसी हुई चीनी नहीं है तो मिक्सी में आप ग्राइंड कर लें। आधा कप रिफाइंड Oil डालें, सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर देखिए ऑल पर्पस मार्केट में मिलता है, नहीं तो मैदा भी आप डाल सकते हैं। डेढ़ कप मैं यहाँ पर मैदा डाल रही हूँ और उसको दो चम्मच मैं यहाँ पे निकालूंगी। दो चम्मच निकालने के बाद उसमें दो चम्मच आपको कॉर्नफ्लोर डालना है। कॉर्नफ्लोर डालेंगे बहुत अच्छा टेक्सचर आएगा और दो चम्मच आपको उसके बदले में डाल देना है। उसके बाद आपके पास baking powder चाहिए, एक छोटा चम्मच आप baking powder डालें। baking soda आधा छोटा चम्मच आपको डालना है। सबको छन्नी में आप डालते जाएं और एक चम्मच मैं यहाँ पर Milk powder डाल रही हूँ, ये optional है मगर इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। छोटा चम्मच से salt डाल दें और सबको अच्छे से छान कर मिक्स कर लेना है। धीरे धीरे जो मैं तेल और चीनी का जो घोल बनाए थे दही का, उसमें मिक्स करते जाएं, धीरे धीरे डालते जाएं और जब वो एकदम थिक हो जाए तब उसमें आपको नॉर्मल टेम्परेचर का आधा कप Milk डालना है और Milk डालते डालते उसको घोल को तैयार करना है। इस तरह से थोड़ा थोड़ा डालें और मिक्स करते रहें। अच्छे से आपको घोल एकदम तैयार कर लेना है और धीरे धीरे चलाते रहना है। चलाते चलाते एकदम टेक्सचर एकदम लिक्विड स्मूथ एकदम क्रीमी जैसा बन जाएगा। तब आप समझ लेना कि आपकी मतलब कि घोल बहुत अच्छा तैयार हो गया है। यहाँ पर देखिए कंसिस्टेंसी मैं दिखा रही हूँ, इस तरह से अगर हो जाए तो आप स्टॉप कर देंगे। दूध बिल्कुल नहीं अब डालना है। एक चम्मच मैं यहाँ पर Vanilla essence डाल रही हूँ और उसको भी डालकर अच्छे से आपको फेंट लेना है। जितना आप इसको फेंटेंगे उतना ही आपकी रेसिपी बहुत अच्छी बनेगी। और यहाँ पर tutti frutti जो है उसको भी मैं डाल दी हूँ। थोड़ा सा आप बचा के रख लीजिए ऊपर से गार्निश करने के लिए। थोड़ा सा यहाँ पे फूड कलर मैं डाल रही हूँ ताकि इसका कलर बहुत अच्छा है। अगर आपके पास है तो ज़रूर डालें, नहीं तो ऐसे ही भी बहुत ही अच्छा बनेगा। और अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। घोल को आप तैयार कर लें। यहाँ पर मैं अपम मेकर ली हूँ, उसको अच्छे से तेल लगा लें। तेल के जगह पर आप लिक्विड बटर भी लगा सकते हैं और उसमें चम्मच से थोड़ा-थोड़ा डालें।
और हल्का हल्का खाली ऊपर से रखना है ताकि ये फूलेगा जब बनने लगेगा तो, तो हल्का सा स्पेस रखें। ऊपर से टूटी फ्रूटी उसे जित जैसे गार्निश करना है आप डालकर गार्निश कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैं हीट होने के लिए पहले से ही तवा रख दी थी लो मीडियम पे। अब इसे गर्म हो गया है, अब उसी के ऊपर से अपम मेकर रख देना है। थोड़ा सा गैस को तेज़ करें और थोड़ी देर के बाद उसको लो मीडियम पे कर देंगे ताकि वो जले ना। यहाँ पर देखिए फूलना शुरू हो गया है। पाँच मिनट छः मिनट के बाद आप चेक करें और इसको देखें, किसी भी टूथपिक से या स्टिक से लगा के देखें, अगर वो गीला नहीं हो रहा है तो अब आप समझ लीजिएगा कि आपकी रेसिपी, आपकी Cake बनकर रेडी हो गई है। थोड़ा सा ठंडा करें और इसे देखिए मैं बाउल में शिफ्ट कर रही हूँ। कितना अच्छा झटपट बनने वाला ये रेसिपी है और बिना ओवन का बहुत ही फ्लफी, बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी हो गया है। देखने में काफ़ी खूबसूरत है और इतना मतलब कि बिना एग का, बिना ओवन का इतना जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। अब मैं इसे तोड़ कर दिखाऊंगी। काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट एकदम बना है, स्पंजिंग बना है, मुंह में घुलने वाला है। एक बार खाएंगे तो बार-बार मन करेगा, इतना टेस्टी बना है। सारा इंग्रेडिएंट मैं डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन में, आप ज़रूर देख कर बनाएंगे क्योंकि एक भी थोड़ा सा मिसिंग होगा तो फिर टेस्ट अलग हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए मैं खा कर दिखा रही हूँ। दोस्तों अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो उसको लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड में। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस इस क्रिसमस पे ज़रूर आप लोग बनाएं और बहुत ही सस्ता है, कम सामान में बनता है और बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। इतना आसान तरीका है ये बनाने का कि इससे आसान तो कुछ है भी नहीं।